नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज़ नेटवर्क के खास कार्यक्रम विश्व खबरम में आपका स्वागत है। इस कार्यक्रम की जो खासियत है, विशेषता है, वो यह है कि सप्ताह के बड़े अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर हम इस कार्यक्रम में चर्चा करेंगे। अब इस सप्ताह वैसे तो कई सारे अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे रहे, लेकिन सप्ताह के अंत आते आते अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने एक ऐसा बयान दे दिया है जिसको लेकर भारत में खासतौर पर हंगामा मचा हुआ है, अफगानिस्तान में और उसके पड़ोसी देशों में हंगामा मचा हुआ है। और ट्रंप जो कि अपने विवादित बयानों के लिए जाने जाते हैं, कुछ भी कह देने के लिए जाने जाते हैं, न सिर्फ अपने जो विरोधी हैं उनके लिए ही बल्कि अपने सहयोगियों के लिए की भी वो कुछ भी कह जाते हैं। और यही कुछ भी कह जाना जो अमेरिकी राष्ट्रपति की छवि है उसको लगातार गिराता जा रहा है। और भारत अमेरिका के संबंध भले ही कितने अच्छे हों, कितने मजबूत हों, लेकिन अमेरिकी राष्ट्रपति ने जो अफगानिस्तान में भारत विकास में भूमिका निभा रहा है उस पर जो तंज कसा है वो संबंधों में थोड़ी सी खटास तो पैदा की ही है ट्रंप के बयान ने। अब आपको बताते हैं कि दरअसल डोनाल्ड ट्रंप ने कहा क्या है। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने नए वर्ष पर अपनी कैबिनेट की बैठक में भारत पर तंज कस दिया और कहा कि अफगानिस्तान में भारत जो विकास में काम कर रहा है वो नाकाफी है। और उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ अपने अच्छे जो तालमेल हैं उसकी बात तो की, लेकिन कहा कि इस तालमेल का मैं आपको एक उदाहरण देता हूं और उदाहरण ये है कि भारतीय प्रधानमंत्री मुझे बार-बार बता रहे हैं कि हम वहां पर एक लाइब्रेरी बना रहे हैं, लाइब्रेरी। उन्होंने ये तंज कसा और कहा कि शायद वो चाहते थे कि मैं इसके लिए थैंक यू कहूं, वो थैंक यू की उम्मीद कर रहे थे, क्या लाइब्रेरी पर्याप्त है वहां के लिए? ट्रंप ने तंज कसते हुए कहा कि मुझे नहीं पता कि वहां पर लाइब्रेरी कितने लोग इस्तेमाल करते होंगे। और उन्होंने कहा कि जो भारत है या कोई अन्य देश हैं वहां पर जो शांति प्रक्रियाएं जहां पे शांति सेना वगैरह जिन देशों में हमें भेजनी पड़ती है वहां पर सौ डेढ़ सौ अपने सैनिक भेज देते हैं और मुझे बताते हैं आके कि हम शांति प्रक्रिया में भागीदार हैं, शांति सेना में हमारी भी सेनाएं लगी हुई हैं। उन्होंने कहा कि जो भारत वहां पर पुस्तकालय बनाने में जो खर्च कर रहा है, अफगानिस्तान में लाइब्रेरी बनाने में जो खर्च कर रहा है, उतना तो हम वहां पर पाँच घंटे में खर्च कर देते हैं। हमारे जो हजारों सैनिक वहां पर जमा हैं और जो अफगानिस्तान की रक्षा के लिए काम कर रहे हैं, अफगानिस्तान के में जो तालिबान को उखाड़ देने के लिए काम कर रहे हैं, लेकिन अब हम तालिबान से भी बात कर रहे हैं क्योंकि हम वहां से अपने सैनिकों की वापसी के पक्षधर हैं। अमरीकी राष्ट्रपति ने रशिया, पाकिस्तान और भारत से अपेक्षा की कि वो अफगानिस्तान में बड़ी भूमिका निभाएं और जो अफगानिस्तान की सुरक्षा की स्थिति है उसके बारे में भी अपनी जिम्मेदारी लें। दूसरी तरफ भारत सरकार ने तो इस पर कोई औपचारिक प्रतिक्रिया नहीं दी है, लेकिन विदेश मंत्रालय के सूत्रों की बताएं तो विदेश मंत्रालय के सूत्रों ने कहा है कि जो ढांचागत विकास है अफगानिस्तान का, उसमें भारत शुरू से बड़ी भूमिका निभा रहा है और ढांचागत विकास के साथ साथ सामुदायिक विकास में भी बड़ी भूमिकाएं होती हैं, उसके लिए भी हम काम कर रहे हैं। और ये पुस्तकालय या और जो अन्य चीज़ें बनाई जाती हैं, ये सामुदायिक विकास में सहयोग बटाने के उदाहरण हैं। अगर हम बताएं, भारत सरकार के सूत्रों ने हमें जो जानकारी दी है कि अफगानिस्तान को अब तक क्या-क्या सहायता दी गई है, जो बड़ी सहायता है हम उनका ही जिक्र करेंगे। तो आइए आपको ले चलते हैं, पहले बताते हैं जो ढांचागत जो वहाँ पर हमने मदद दी है उसके बारे में। अफगानिस्तान में भारत के अधिकतर निवेश बड़ी परियोजनाओं में है। इनमें जारंज से लेकर डेलराम तक 218 किलोमीटर लंबी सड़क बनाना हो, सलमा बांध बनाना हो और अफगानिस्तान की संसद का नया भवन बनाना शामिल है। इसके अलावा भारत ने तालिबान के सत्ता से हटने के बाद 2001 से अफगानिस्तान को 3 अरब डॉलर की सहायता दी है। भारत ने अफगानिस्तान को 4 सैन्य हेलीकॉप्टर दिए हैं। भारत सैकड़ों अफगानी सुरक्षाकर्मियों को प्रशिक्षण उपलब्ध कराने के लिए अफगानिस्तान को सैन्य उपकरण की आपूर्ति भी कर रहा है। इसके अलावा भारत ने मेगा बुनियादी ढांचा परियोजनाओं के अलावा भारत अफगानिस्तान के 31 प्रांतों में 116 नए high impact community development projects को लागू किया है। इन प्रोजेक्ट्स में शिक्षा, स्वास्थ्य, कृषि, सिंचाई, पेयजल, नवीकरणीय ऊर्जा, बाढ़ नियंत्रण, सूक्ष्म जल विद्युत, खेल के क्षेत्र शामिल हैं। इसके अलावा भारत ने पुले खुमरी में से काबुल तक 220 केवी ट्रांसमिशन लाइन बिछाई और चिटमला में सब स्टेशन स्थापित किया। हाल ही में भारत ने अफगानिस्तान को 11 लाख मीट्रिक टन गेहूं की आपूर्ति भी की। और इसके अलावा भारत और अफगानिस्तान ने दोनों देशों के बीच व्यापार को बढ़ावा देने के लिए 2017 में डायरेक्ट एयर फ्रेट कॉरिडोर की शुरुआत की थी। भारत ईरान के चाबहार बंदरगाह के विकास में भी शामिल है, जो अफगानिस्तान को व्यापार मार्ग उपलब्ध कराएगा और ये जो अफगानिस्तान है उसकी आर्थिक उन्नति में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाला है। अब अमेरिकी राष्ट्रपति ट्रंप की इस टिप्पणी के बाद कांग्रेस ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का बचाव करते हुए ट्वीट किया है कि अमेरिकी राष्ट्रपति आपको अफगानिस्तान के विकास कार्यों में भारत को उपदेश देने की जरूरत नहीं है। रणदीप सुरजेवाला हों चाहे अहमद पटेल हों, दोनों ने ट्वीट करके कहा है कि भारत के प्रधानमंत्री का इस तरह मजाक बनाना ठीक नहीं है और अफगानिस्तान के विकास को लेकर भारत पहले से संजीदा रहा है। इससे पहले कि मनमोहन सरकार रही हो या अभी जो काम चल रहे हैं अफगानिस्तान में विकास के, वो निरंतर चलते रहते हैं। हमें अफगानिस्तान में क्या योगदान देना है इसके लिए दूसरे से हमें सीख लेने की जरूरत नहीं है। हम अफगानिस्तान को लेकर संजीदा हैं और वहाँ की सरकार जानती है कि हम अफगानिस्तान के विकास के लिए क्या काम कर रहे हैं। दरअसल अगर हम कुल मिलाकर देखें तो जो अमेरिकी राष्ट्रपति का बयान आया है उसका मतलब ये है कि आप वहाँ पर इमारतें वगैरह बना रहे हैं उससे हमें कोई मतलब नहीं है, आप वहाँ पर अफगानिस्तान में अपनी सेना भेजिए। भारत से अमेरिका चाह रहा है कि आप अपनी सेना भेजिए, पाकिस्तान की से भी वहाँ पे कुछ सैनिक जाएं, रशिया से भी वहाँ कुछ सैनिक जाएं, ताकि जो अफगानिस्तान में सुरक्षा के जो हालात हैं वो काबू करने की जिम्मेदारी सिर्फ अमेरिकी सुरक्षा बलों पर नहीं रहे। अब भारत ये साफ कर चुका है बार बार कि अफगानिस्तान में भारतीय सेना भेजे भेजे जाने का कोई तुक नहीं है। ये बात सही है कि भारतीय जो सुरक्षाकर्मी हैं वहाँ पर तैनात हैं, भारतीय जो अर्धसैनिक बलों के खास तौर पे कुछ कर्मी वहाँ पे तैनात हैं, लेकिन वो भारतीय जो प्रतिष्ठान हैं उनकी सुरक्षा में तैनात हैं, ना कि अफगानिस्तान की सुरक्षा को लेकर वहाँ भेजे गए हैं। लेकिन अमेरिकी राष्ट्रपति चाह रहे हैं कि भारत के सैनिक भी वहाँ पर मौजूद हों। भारत साफ साफ इनकार कर चुका है। भारत वहाँ के विकास में योगदान दे रहा है जरूर, लेकिन सुरक्षा के मोर्चे पर भारत अपनी तरफ से कोई नया प्रयोग नहीं करना चाहता है, क्योंकि उसको पता है कि इसके कुछ दुष्परिणाम भी हो सकते हैं। इसलिए भारत इस मुद्दे पर शुरू से ही सतर्कता बरतता रहा है और भारत से सैनिक जाकर अफगानिस्तान में सुरक्षा प्रदान करें, ये मांग कोई नई नहीं है अमेरिका की, लेकिन भारत हमेशा इससे बचता रहा है। तो फिलहाल इस कार्यक्रम में हमने आपको समझाया कि जो अमेरिकी राष्ट्रपति ने बयान दिया उसका मतलब क्या था, भारत अमेरिका के संबंधों पर उसका क्या असर पड़ेगा और भारत का जो मत है वो उसको लेकर क्या क्या था। हालांकि भारत सरकार की तरफ से कोई आधिकारिक प्रतिक्रिया नहीं आई है, सिर्फ विदेश मंत्रालय ने ये ये चीज़ें बताई कि हम अफगानिस्तान में क्या काम कर रहे हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति के बयान पर कोई प्रतिक्रिया सरकार की तरफ से या सत्तारूढ़ पार्टी बीजेपी की तरफ से नहीं आई है। तो इस कार्यक्रम को लेकर आपकी अपनी क्या प्रतिक्रिया है उसके बारे में हमें जरूर अवगत कराएं ताकि हम इस कार्यक्रम को और आकर्षक और जानकारीपूर्ण बना सकें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।